आज हम आंवले से खट्टे मीठे gatagat बनाएँगे जो सभी के लिए बहुत पसंद आएँगे। तो चलिए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं।
नमस्कार, Archana Home Kitchen में आपका स्वागत है। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और यदि मेरी वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें।
ये एक किलो आंवले लिए हैं मैंने, इनको धो लिया है और ये पानी उबलने के लिए रख दिया था मैंने। अब इसमें हम आंवलों को डालेंगे और उबालेंगे और ये तब तक उबालेंगे तब तक ये गल ना जाए, इनकी गुठलियाँ अलग ना हो जाएँ। ये देखिए आंवले उबल गए हैं। आंवलों को मैंने छः सात मिनट उबाला है। ये देखिए आंवले उबल गए, इनकी गुठलियाँ निकल रही हैं। इसी तरह से उबालना है हमें। और आप चाहें तो इसे कुकर में भी उबाल सकते हैं, दो सीटी लगा लें, भगोना में ना उबाल कर तब भी ये उबल जाएँगे। इनकी गुठलियाँ अलग कर लेंगे सब। ये इनकी गुठलियाँ अलग कर ली हैं मैंने। अब इन्हें हम पीसेंगे। ये देखिए इस तरह से मैंने पीस लिए बिल्कुल बारीक कर कर। इसको कढ़ाई में लौट लेंगे। इसी तरह से हम सारे आंवले पीस लेंगे अब। ये मैंने पीस लिया और कढ़ाई गैस पर रख दी है, गैस को ऑन कर दिया है। अब इसमें हम गुड़ डालेंगे। इस गुड़ को मैंने तोड़ लिया है और एक किलो डाला है। एक किलो आंवले में एक किलो डाल रही हूँ। इससे कम ना करें मीठा, भले ही ज़्यादा कर लें थोड़ी, क्योंकि आंवला कसैला होता है। अब इसको हम इस तरह से मिलाएँगे। इसको हल्की आंच पर ही पकाएँगे हम। ये देखिए गुड़ सारा पिघल गया है और हमारे आंवले का कलर भी चेंज हो गया है गुड़ से। इसे हम चीनी से भी बना सकते हैं, लेकिन जाड़ों में गुड़ को हमें खाना चाहिए क्योंकि गुड़ में आयरन पाया जाता है जो हमारे शरीर के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। ये भुना हुआ जीरा डाल रही हूँ मैं एक डेढ़ चम्मच, और ये सौंठ का पाउडर है एक डेढ़ चम्मच, ये काला नमक है एक चम्मच, और थोड़ा सा सेंधा नमक डाला है मैंने। इनको मिक्स करेंगे।
और गैस को हल्का ही रखेंगे हम, तेज़ ना करें, नहीं तो जल जाएगा ये। अभी चौथा ही चम्मच मैंने हींग डाली है हाजमा के लिए। और ये अजवाइन है भुनी हुई, इसको भी पीस कर डाला है मैंने एक चम्मच। और ये amchoor powder है दो तीन चम्मच, क्योंकि आंवला कसैला होता है, कसैलापन को दूर करने के लिए amchoor powder डालते हैं। और एक चम्मच मैंने ये काली मिर्च पिसी हुई डाली है और आधा चम्मच में कश्मीरी लाल मिर्च डाल रही हूँ। अब इनको सबको मिक्स करेंगे। इसे थोड़ा और पकाएंगे ताकि मसालों का फ्लेवर इसमें आ जाए और थोड़ा पानी भी सूख जाए इसका। ये देखिए सारा पानी इसका सूख गया है और इसको अब हम प्लेट पर कर कर थोड़ी देर ठंडा करेंगे। ये देखिए काफ़ी टाइट हो गया है। अब इसकी एक गोली तोड़ेंगे। ये मैंने पिसी हुई चीनी ली है, थोड़ी सी चीनी हम हाथ पे लगाएंगे और थोड़ी सी हथेली पे लगाएंगे ये चीनी और इससे गोल गोल घुमाएंगे। ये देखिए कितना अच्छा हमारा gatagat बना है। अब इसे चीनी में लपेट लेंगे। अब दूसरा gatagat बनाएंगे, इसे भी चीनी में लपेटेंगे और गोल गोल घुमाते जाएंगे हथेली को। इसे भी चीनी में लपेटेंगे। चीनी में लपेटेंगे इसको इसलिए ताकि सारे gatagat हमारे आपस में चिपके नहीं। ये देखिए बन गया gatagat. ये लीजिए हमारे आंवले के चटपटे gatagat बनकर तैयार है। ए, मुझे उम्मीद है कि इस वीडियो को देखकर हर कोई बनाना पसंद करेगा और इसे ज़रूर बनाइए और अधिक से अधिक लोगों में शेयर कीजिए।